ओम शांति।
परिस्थिति नहीं आनी है ऐसा तो Baba ने कभी नहीं कहा, पर तुम्हारी स्वस्थिति पावरफुल रहनी है ये Baba ने जरूर कहा। तो परिस्थितियां तुम पर हावी कैसे हो सकती हैं? इसीलिए कोई भी कर्म करो उसका Adi Madhya Ant चेक करो, समझो और फिर कर्म करो, तो वो शक्तिशाली रहेगा। तो फिर आप परिस्थितियों को क्रॉस कर लेंगे। परिस्थिति आना अच्छी निशानी है, गुड साइन है कि आपकी स्थिति की चेकिंग होगी। अगर स्थिति चेक ही नहीं करोगे तो फिर कैसे पता चलेगा आप कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। कोई भी सिचुएशन आती है, कई बार हम सही और गलत का निर्णय करना चाहते हैं, पर यह भी मालूम होता है कि जो निर्णय हम कर रहे हैं वो गलत है, फिर भी कहीं गलत की तरफ ही निकल पड़ते हैं। सोचते और समझते सब कुछ देखते, Adi Madhya Ant भी जानते हुए कि इसका लास्ट जो है वो हमारे फायदे में नहीं है। और ये बात अगर किसी को पता पड़ेगी तो सभी ये कहेंगे कि ये क्या किया है। तो फायदा, नुकसान और इज्जत का ध्यान ना रखते हुए गलत कर्मों में निकल पड़ते हैं। तो अगर किसी चोर को ये पता हो कि मैंने जो चोरी की है लास्ट मेरा जेल में ही है, आज तो तुम बच गए छोटी चोरी की, फिर कल तुम्हारे को शौक आया बड़ी चोरी करने का, क्योंकि छोटी चोरी में तुम पकड़े नहीं गए थे, तो फिर ऐसे ऐसे तुम्हारे दिल बढ़ती चली गई और फिर तुम्हें लास्ट में मिलना तो वही है, सजाएं। चलो इस दुनिया की जेल से वैसे बच जाओगे तो फिर दूसरी जेल में जाओगे, तो जेल में तो जाना ही पड़ेगा ना कि कर्म ऐसे किए हैं। तो कोई भी कर्म हो जो आप भी कर रहे हो उसका Adi Madhya Ant जरूर देख लेना, फिर करो, भले करो, फिर देखना कोई भी परिस्थिति आपको झुका नहीं सकती। समस्या है पर साथ में समाधान भी है। ऐसी कोई समस्या नहीं है जिसका समाधान ना हो, तो फिर समस्या शब्द ही नहीं होता। समस्या माना समाधान। प्रश्न है तो अगर है तो उसका उत्तर भी है। ऐसा कोई प्रश्न नहीं जिसका उत्तर ना हो। तो हमारा ध्यान उत्तर की तरफ होना चाहिए ना, सॉल्यूशन की तरफ होना चाहिए, ना कि हम समस्याओं को पकड़ के बैठे रहे। तो किसके जीवन में समस्या नहीं है? बस ये देखना है कि उसके जीवन में भगवान का साथ है तो समाधान भी उसके साथ है। समस्या तो सबके पास, पर समाधान किसी किसी के पास है, क्योंकि बाप जिसके साथ है उसके साथ समाधान, बाकी सबके पास समस्या ही समस्या है। इसलिए वो सब समाधान वालों के पास भागते हैं। ओके, तो सिर्फ हर कर्म करने के पहले उसके Adi Madhya Ant तीनों काल चेक करके, समझ करके फिर कुछ भी करो तो शक्तिशाली बन परिस्थितियों को पार कर लेंगे।